Hey guys, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है क्योंकि आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि CHINA ME INDIANS KE LIYE JOB क्या क्या है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, China काफ़ी बड़ी है और यहाँ पर हमेशा हर साल Jobs अवेलेबल रहता है फॉरेनर्स के लिए। China हमेशा वेलकम्स करता है फॉरेनर्स को यहाँ पर आकर जॉब करने के लिए। तो यहाँ पर बेसिकली चार काइंड्स ऑफ Jobs हैं इंडियंस के लिए। China की पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, तो इसी कारण यहाँ पर जितने भी सुपरमार्केट्स हैं, पेट्रोल पंप्स हैं, कॉफ़ी हैं, डिपार्टमेंटल स्टोर्स है, वहाँ पर सारे चाइनीज़ ही काम करते हैं। तो जैसा कि कनाडा या यूएस या यूरोप में होता है कि इंडियन, इंडियंस लोग जाते हैं वहाँ पर ट्रक ड्राइविंग करते हैं, टैक्सी ड्राइविंग करते हैं और डिपार्टमेंटल स्टोर्स में काम करते हैं, तो वैसा टाइप का जॉब आपको China में नहीं मिलेगी। तो अगर अभी तक आप लोग वीडियो में बने हुए हो तो मैं आप लोगों को बता दूं कि बेसिकली यहाँ पर सबसे कम से कम पढ़ाई चाहिए होता है ग्रेजुएशन, जो कि वर्क परमिट में नीडेड रहता है। यहाँ पे सबसे पहला जॉब है IT workers के लिए। China टेक्नोलॉजी में काफ़ी हाई है और फ्यूचरिस्टिक है। यहाँ के आप कार्स भी देखोगे तो आपको देखने से लगेगा कि काफ़ी फ्यूचरिस्टिक कार्स बना रहे हैं और हर जगह पे डिपार्टमेंटल स्टोर्स में और हर जगह पे सारा चीज़ ऑनलाइन हो रहा है और टेक्नोलॉजी के थ्रू हो रहा है। तो हाँ, टेक्नोलॉजी फील्ड में अगर आपकी रुचि है और आपने पढ़ाई किया है तो आप लोग बेझिझक China आ सकते हैं। और उसके साथ में अगर आपको एआई की नॉलेज है और उसमें आपकी रुचि है काम करने की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, तो China हमेशा से ढूंढते रहा है उन लोगों को जो लोगों को रुचि है एआई में काम करने में। तो उसकी भी बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर Jobs अवेलेबल है। तो ये था पहला ऑप्शन। और ये IT sector और एआई सेक्टर में जितने भी हैं इन सब की बेसिक सैलरी, बेसिक सैलरी इंडिया की दो से ढाई लाख रुपए प्रति महीना जाती है हाउस अलाउंस के साथ। मतलब दो ढाई लाख रुपया मिलेगा, घर भी चाइनीज़ एम्प्लॉयर प्रोवाइड करती है एम्प्लॉय को। और जहाँ तक बात रही उन लोगों के लिए जो लोग का ज़्यादा एजुकेशन कंप्लीट नहीं है, तो मिनिमम यहाँ पे एजुकेशन आपको चाहिए होगा ग्रेजुएशन, उससे कम में जॉब नहीं मिलती है। तो मिनिमम आजकल तो सबको इंडिया में ग्रेजुएशन करते हैं, तो ग्रेजुएशन नॉर्मल है। कोई भी फील्ड में आपका ग्रेजुएशन हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड पॉइंट है हम लोगों का फार्मास्यूटिकल्स। इंडिया मेडिसिन और ये मेडिकल चीज़ में काफ़ी एडवांस है, तो यहाँ पर फार्मास्यूटिकल्स में बहुत सारे इंडियंस को एनरोल किया जाता है, हायर किया जाता है एज ए एम्प्लॉय, और उन लोगों की भी सैलरी करीबन दो से चार लाख के बीच में होती है। और साथ में थर्ड पॉइंट आता है हम लोगों का आयुर्वेदा। आयुर्वेदा में जो लोगों को रुचि है और जो लोगों को उसके बारे में नॉलेज है, तो China हमेशा से आयुर्वेदा और ट्रेडिशनल चीज़ पे फोकस करते आया है एडवांस होने के साथ ही। तो आयुर्वेदा में भी यहाँ पर काफ़ी सारे इंडियंस काम करते हैं, जिसमें से कई मेरे फ्रेंड्स भी हैं। तो अगर जो लोगों को आयुर्वेदा का नॉलेज है तो वो लोग भी यहाँ पर आकर अपना जॉब कर सकते हैं। चौथा जॉब जो है, जो कि शुरू के तीन Jobs में इंटरेस्टेड नहीं है, उन लोगों को रुचि नहीं है या उन लोगों का एजुकेशन उतना नहीं है, तो फोर्थ जॉब उन लोगों के लिए है आ, योगा टीचर की और फिटनेस ट्रेनर की। अगर आप लोगों को योगा आता है, क्योंकि China में मेनली 99% लोग हर दिन सुबह और शाम योगा करते हैं और यहाँ पर योगा क्लब्स इतने सारे हैं, इतने सारे हैं, आप कहीं पे भी जाओगे तो हर जगह आपको योगा क्लब दिखेगी। तो यहाँ पर योगा टीचर्स के जॉब, मैंने तीन Jobs जो पहले बताया था उसके मुकाबले में उससे ज़्यादा यहाँ पर है। मतलब हर साल यहाँ पर इंडियंस लोग जितने भी आते हैं तो वो लोग आते हैं योगा टीचर्स में, और साथ ही में आप लोग आ सकते हैं, अगर आपका आइल्ट्स क्लियर है तो आप लोग आ सकते हैं इंग्लिश टीचर के जॉब में, क्योंकि यहाँ पर अगर आप चार से पाँच फॉरेनर अगर एक ग्रुप में देखो तो उसमें से दो योगा टीचर रहेंगे, दो इंग्लिश टीचर रहेंगे और एक अदर Jobs के लिए रहते हैं। तो यहाँ पर मेनली टीचिंग Jobs बहुत सारा एवरी ईयर अवेलेबल्स रहता है। तो अगर आपको योगा आता है, आपके पास उसका प्रॉपर सर्टिफिकेशन टीचिंग का, तो आप यहाँ पर आ सकते हो और योगा सिखा सकते हो, और जिसकी सैलरी करीबन दो से तीन, साढ़े तीन और मैक्सिमम हाई से हाई जाता है तो चार लाख रहता है, जो कि मैंने खुद देखा हुआ है। और अगर आपको जानना है कि इंडिया में बैठे-बैठे यहाँ पर जितने भी सारे जॉब रिक्वायरमेंट्स हैं, खुली है, हायर करने के लिए कंपनीज रेडी है, तो वो सब Jobs फाइंड कैसे करें, तो मुझे कमेंट करें और मैं उसके ऊपर स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। और हाँ गाइस, जो लोगों को जॉब में रुचि नहीं है, जो लोगों को बिज़नेस करना है, तो उसके लिए भी China एक बेटर ऑप्शन बन सकता है बिज़नेस स्टार्ट करने के लिए। लेटर ऑन आप लोग अपना खुद का इंडस्ट्री इंडिया में सेटअप कर सकते हो, बट स्टार्टिंग के लिए China से आप कर सकते हो ट्रांसपोर्टेशन, इंपोर्ट एक्सपोर्ट। जैसा कि आप लोगों को पता है, China ह्यूज क्वांटिटी में बल्क में बहुत सारा प्रोडक्ट्स बनाता है, खिलौना बनाता है, टॉयज़ बनाता है, गैजेट्स बनाता है, हर चीज़, मोबाइल फ़ोन्स बनाता है, स्मार्ट वॉचेस बनाता है, बहुत सारा चीज़ बनाता है, स्टेनलेस स्टील का बहुत सारा होम डेकोर का चीज़ बनाता है। तो वो सब यहाँ पे बहुत सस्ता दाम में अवेलेबल रहता है अगर आप होलसेल से ख़रीदो डायरेक्टली फैक्ट्री से, और फिर उसको ले जाके आप इंडिया में सेल कर सकते हो, जो कि मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है। जो चीज़ यहाँ पे हम लोगों को मिलता है बीस हज़ार में, वही इंडिया में हम लोगों को मिलता है सिक्सटी फाइव थाउजेंड में। अभी इंडिया में ईवी बाइक्स चल रही है, ईवी बाइक्स यहाँ पर मैं भी अपना ईवी बाइक्स ड्राइव करता हूँ, और जो कि इंडिया में अभी ईवी बाइक्स चल रही है जिसका प्राइस अभी पैंसठ से सत्तर हज़ार है, यहाँ पे उसका प्राइस मात्र सोलह हज़ार है। तो आप समझ सकते हो कि कितना चीप है यहाँ से। और तो और सारा ईवी बाइक्स यहाँ से ही मैन्युफैक्चर होके इंडिया जाता है और वहाँ पे असेंबल होता है। तो आप समझ सकते हो प्रॉफिट मार्जिन कितना है इसमें। तो अगर आपको इसमें भी रुचि है तो कमेंट करें, मैं इसके ऊपर एक अलग स्पेशल वीडियो बनाऊंगा कि किस किस फील्ड में आप यहाँ से बिजनेस कर सकते हो, कौन-कौन से फैक्ट्री से कांटेक्ट कर सकते हो और क्या-क्या सामान यहाँ से खरीद के आप इंडिया में बेच सकते हो। तो लास्ट में मैं बताना चाहूँगा कि इस वीडियो का सेकंड पार्ट मैं अगले हफ्ते लाऊंगा, जिसमें मैं मेंशन करूँगा कि अगर आपको जॉब मिल गया है China में तो आपको उसके लिए वीज़ा अप्लाई कैसे करना है और आना कैसे है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे टाइप्स के वीज़ा होते हैं Jobs में।
पहले आपको ट्रिपल ज़ीरो वीज़ा लेना होगा, फिर उसके बाद जेड वीज़ा लेना होगा, वर्क परमिट बनवाना होगा और इवन आपको ये आने से पहले करना होगा जब आप इंडिया में रहेंगे। बहुत सारा कंट्री में होता है कि आप नॉर्मल वीज़ा लेके आ गए, जॉब मिला, उसके बाद सारा चीज़ चेंज हुआ, नहीं। यहाँ पे अगर आप इंडिया में रहेंगे उसी टाइम आपको ये सब सारा प्रोसेस करना होगा। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड रहता है बट हार्ड नहीं है। और साथ में जितना भी आपको डॉक्यूमेंट नीड होगा वीज़ा में, तो वो डॉक्यूमेंट्स को कहाँ से अटेस्टेशन कराना है इंडिया में और क्या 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 चीज़ अटेस्ट करवाना है, तो वो सब का मैं स्पेशल वीडियो अगले वीक अपलोड करूँगा। तो हाँ, ये था मेरा आज का टॉपिक और आशा है कि आप लोगों को सारा डिटेल्स क्लियर में समझ आ गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही, तो करते हैं इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म। तो मिलते हैं आपसे अलग वीडियो में। Thanks for watching, much love, peace out, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।